तो चलिए दोस्तों अगला हम 101 से देख लेते हैं। अगला हमारा प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से किस संशोधन अधिनियम के माध्यम से समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता को प्रस्तावना में जोड़ा गया है? तो इसका आंसर आप देखेंगे तो क्या होगा बताइएगा। देखिए इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर जो है सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत में कानून बनाने की सर्वोच्च संस्था कौन सी है? तो इसका उत्तर आपको हो जाएगा संसद, ऑप्शन नंबर बी। लोकसभा उपाध्यक्ष के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सत्य नहीं है? गलत हमारा क्या है? देखिए इसमें देखेंगे तो आपका उपाध यानी उपसभापति सदन की अध्यक्षता करते हुए पहली बार जो है वोट कर सकता है, यही हमारा दोस्तों गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है कि के के वेणुगोपाल भारत में निम्नलिखित में से किस महत्वपूर्ण पद पर हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा अटॉर्नी जनरल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। राज्य विधानसभा में निम्नलिखित में से किस की सिफारिश पर धन विधेयक पेश किया जा सकता है? तो ये आपको हो जाएगा राज्यपाल, ऑप्शन नंबर डी। दल बदल के आधार पर संसद एवं राज्य विधान विधानसभाओं के सदस्यों की अयोग्यता से संबंधित प्रावधान यह पंक्तियाँ भारतीय संविधान के किस अनुसूची के अंतर्गत आती है? तो इसका सही आंसर आप देखेंगे तो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? तो दसवीं अनुसूची हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। धन विधेयक पर राज्यसभा द्वारा कितने समय के लिए जो है प्रतिबंध जो है लगाया जा सकता है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा चौदह दिन, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। पहला लोकपाल विधेयक जो है संसद में पेश किया गया था, तो ये आपका दोस्तों पेश किया गया था, देखेंगे तो आपका उन्नीस सौ अड़सठ में, ऑप्शन नंबर सी। भारत के संविधान के अनुसार मानव तस्करी और जबरन श्रम पर प्रतिबंध उल्लेख यानी प्रतिबंध का उल्लेख निम्नलिखित अनुच्छेद में से किसमें जो है किया गया है? तो दोस्तों आप देखेंगे तो अनुच्छेद तेईस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है ए सही उत्तर होगा। भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना किस अधिनियम या फिर रिपोर्ट द्वारा किया गया है? तो ये हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, ऑप्शन नंबर डी। राष्ट्रपति के अध्यादेश पारित करने की शक्ति वर्णित है, तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ तेईस हो जाएगा, अनुच्छेद एक सौ तेईस ऑप्शन नंबर ए होगा। निम्नलिखित में से कौन सी समिति जो है मौलिक कर्तव्य से संबंधित है? मौलिक कर्तव्य से संबंध रखता है तो ये आपका हो जाएगा के, केलकर कमेटी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। फजल अली आयोग जो है संबंधित है किससे? तो ये आपका है राज्यों के पुनर्गठन से है, किससे है? राज्य के पुनर्गठन से है, ऑप्शन नंबर डी होगा। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा कुछ विषयों की राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया गया था, निम्न में से कौन से जो है एक नहीं है? तो देखिए आपका वन स्थानीय सरकार दोस्तों नहीं है, ऑप्शन नंबर डी होगा। वेबर के अनुसार निम्न में से कौन सा पारंपरिक अधिकार का स्रोत है? तो ये आपको हो जाएगा प्रथा हो जाएगा, क्या होगा? प्रथा, ऑप्शन नंबर ए। भारत का संसदीय प्रणाली में शून्यकाल का आशय क्या है? देखिए शून्यकाल का आशय आप देखेंगे तो वह ठीक समय जब प्रश्नकाल समाप्त होता है, तो यही हमारा जो है दोस्तों सही उत्तर होगा।
नेक्स्ट हमारा है कि हाल ही में किस राज्य में भारत के सर्वोच्च ऊंचाई में हर्बल पार्क का उद्घाटन किया गया है? तो यह हो जाएगा उत्तराखंड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। भारत के केंद्रीय सतर्कता आयोग का मुख्य कार्य क्या है? तो मुख्य कार्य देखेंगे तो देश के जांच अभिकरणों पर निगरानी रखना, तो यही हमारा दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा, अच्छे से याद रखिएगा। दोस्तों Bihar Police के लिए जो है टेलीग्राम पे ग्रुप बनाया गया है, अगर आपको ज्वाइन होना है, सेट बनाना है तो आप ज्वाइन होकर सेट बना सकते हैं। यह रहा WhatsApp number eight seven five six five four six five double three. आप इस पर जो है Bihar Police लिख करके मैसेज कर दीजिए, आपको जानकारी मिल जाएगा। प्रत्येक राज्य से राज्यसभा के लिए चुने जाने वाले सदस्यों की संख्या किस अनुसूची द्वारा जो है निर्धारित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा चौथी अनुसूची हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। किस संशोधन है ना, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा राष्ट्रपति के लिए संवैधानिक संशोधन विधेयक पर सहमति देना जो है अनिवार्य किया गया है? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा चौबीसवां हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को उसके पद से हटाने की प्रक्रिया नियम निम्नलिखित में से किसके समान है? तो दोस्तों ये आपको देखने को मिलता है उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर सी सही होगा। लोकसभा में विपक्ष का नेता बनने के लिए कम से कम सदन की कुल सीटों में से डैश सीट जो है हासिल होना चाहिए। तो इसका सही उत्तर आप देखेंगे तो एक बटा दस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला हमारा है कि संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया क्योंकि, क्योंकि बताइए, ऑप्शन आपके सामने है। देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था, तो ऑप्शन नंबर ए होगा। संविधान सभा ने डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में प्रारूप समिति का गठन जो है कब किया? तो ये हो जाएगा 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा डी होगा। राज्य भूमि सुधार अधिनियमों को संवैधानिक सुधार सुरक्षा प्रदान करने हेतु सम्मिलित किया गया है, सम्मिलित किया गया है तो ये आपका नौवीं अनुसूची में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। नीचे दिए गए राज्यों को भारत संघ के संपूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त होने का सही कालानुक्रम कौन सा है? तो ये हो जाएगा Nagaland, Haryana, Sikkim, Arunachal Pradesh, option number B. संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग जो है माना गया है? तो इसका सही आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर अनुच्छेद 25 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था जो है किया गया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। भारतीय संविधान किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? देखिए राष्ट्रपति पर महाभियोग दोस्तों चलाया जा सकता है तो अनुच्छेद इकसठ हो जाएगा। क्या होगा? अनुच्छेद इकसठ, ऑप्शन नंबर बी। उप प्रधानमंत्री पद का सृजन, तो देखिए संविधान के प्रावधानों से हटकर हुआ है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही उत्तर होगा।
अगला कि शून्यकाल संसदीय व्यवस्था की किस देश की देन है? तो ये आपका हो जाएगा भारत की है, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किससे भंग नहीं किया जा सकता है परंतु या फिर जो है समाप्त किया जा सकता है? तो इसका आंसर आप देखेंगे तो ये आपका विधान परिषद हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। निम्न में से कौन जो है संविधानेतर संस्था है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा योजना आयोग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। निम्न में से किसका संबंध जो है चुनाव आयोग से नहीं है? देखिए चुनाव की अधिसूचना जो है जारी करना ये आपका चुनाव आयोग का काम नहीं होता है। छियासीवां संविधान संशोधन द्वारा जो है प्रस्तावित शिक्षा का अधिकार किस वर्ष में लागू किया गया था? तो ये आपका लागू हुआ था 2010 में, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा कार्य जो है स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है? तो लोक व्यवस्था का अनुरक्षण ये आपका दोस्तों नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था कब? तो ये आपका पारित हुआ था 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में, ऑप्शन नंबर बी होगा। संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को स्वीकृत किया गया था कब? तो ये आपका हो जाएगा 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, ऑप्शन नंबर सी। भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को मिलाने का अधिकार किसे है? तो ये किसके पास होता है? तो ये आपका संसद के पास होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपनी मनपसंद शिक्षण संस्थाओं को स्थापित एवं संचालित करने के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है? तो ये हो जाएगा अनुच्छेद तीस हो जाएगा। क्या होगा? अनुच्छेद तीस। भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचन गण द्वारा किया जाता है जिसके सदस्य होते हैं। तो देखिए संसद के दोनों सदनों के सद, सभी सदस्य हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी राइट होगा। भारत सरकार का यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखेंगे दोस्तों भारत सरकार का कौन सा अधिकार सदस्य न होते हुए भी भारतीय संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार रखता है? तो देखिए ये आपको हो जाएगा अटॉर्नी जनरल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है शब्दावली भारत के संविधान में उल्लेखित नहीं है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बजट हो जाएगा, सी इसका सही होगा। निम्न में से किसकी नियुक्ति राज्य का राज्यपाल नहीं करता है? तो राज्य का राज्यपाल दोस्तों नहीं करता है तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, ऑप्शन नंबर सी होगा। केंद्र एवं राज्य के बीच वित्तीय विवादों के निपटारे हेतु मुख्य एजेंसी है, तो यह हो जाएगा वित्त आयोग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ग्राम सभा का अधि अभिप्राय है, तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं क्या है इसका ऑप्शन। देखिए इसका ऑप्शन आपका हो जाएगा ये, तो देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो हो जाएगा ग्राम स्तर के पंचायत क्षेत्र के निर्वाचक नामावली में पंजीकृत लोग, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। पंचायती राज व्यवस्था अपनाई गई था अपनाया गया था तो लोकतंत्र की शक्तियों के विकेंद्रीकरण के लिए, ऑप्शन नंबर बी। पिछड़ी जाति आयोग के प्रथम सभापति कौन थे?
तो Kaka Saheb Kalelkar, option number B सही उत्तर होगा। अगला कि एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है? तो ये एक प्रकार से देखेंगे तो विश्वव्यापी मानव अधिकार आंदोलन, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है, यानी हमारा इसमें एक गलत क्या है? देखिए पचास का देखेंगे तो अनुच्छेद अड़तालीस जो है न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक, ये आपका गलत हो जाएगा, अनुच्छेद पचास में होना चाहिए। अगला है कि भारत के संविधान के किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए जो है विशेष उपबंध है? तो इसका उत्तर हो जाएगा पांचवी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। मौलिक अधिकार क्या है? देखिए मौलिक अधिकार देखेंगे तो आपका वाद योग हो जाएगा, क्या होगा? वाद योग्य। उपराष्ट्रपति को उसके पद से निम्न में से किसके प्रस्ताव के द्वारा जो है हटाया जा सकता है? तो ये आपको हो जाएगा राज्य परिषद के, ऑप्शन नंबर ए। घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम जो है लागू हुआ है, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका 26 अक्टूबर 2006 को, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर होगा। निम्न में से कौन सा राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार नहीं है? तो पचपन का आंसर आप देखेंगे तो परामर्श संबंधित अधिकार हो जाएगा, यानी क्षेत्राधिकार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास संबंधित है किससे? तो ये आपका संबंध रखता है राज्य सूची के विषयों के संबंध में संसद की विधायी शक्तियों से, ऑप्शन नंबर जो है डी सही होगा। सरकारिया आयोग निम्नलिखित संबंधों में से किसकी समीक्षा हेतु जो है स्थापित किया गया था? तो यह हो जाएगा केंद्र तथा राज्यों के मध्य हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। हमारे देश के प्रथम लोकपाल कौन है? तो प्रथम लोकपाल देखेंगे तो न्यायाधीश Pinaki Chandra Ghosh, option number B right होगा। नवयुवकों द्वारा 18 वर्ष की आयु पर मताधिकार का पहली बार प्रयोग किया गया था आम चुनाव में, तो यह हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी में, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी होगा। निम्नलिखित में से किस संविधान अधिनियम को लघु संविधान कहा गया था? तो इसका सही उत्तर देखेंगे तो बयालीसवां हो जाएगा, option number A. Kesavananda Bharati case का महत्व इसलिए है कि, तो देखिए उच्चतम यानी उच्चतम न्यायालय ने संविधान की मूल विशेषताओं को प्रतिपादित किया है। इसका उत्तर आपका हो जाएगा उपरोक्त में से कोई भी नहीं, ऑप्शन नंबर एक सेकेंड इकसठ नंबर है ना, तो इकसठ नंबर का आपका बी होगा। उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल विशेषताओं को प्रतिपादित किया है, बी हमारा सही होगा। भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा वर्ष 2003 में जो है जोड़ा गया है? तो इसका उत्तर आपको हो जाएगा संथाली होगा, ऑप्शन नंबर डी। किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया है? तो यह हो जाएगा चार्टर एक्ट 1833, ऑप्शन नंबर ए होगा।
भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार लिया गया है, तो यह हो जाएगा यूएसए यूएसए के संविधान से, ऑप्शन नंबर डी। संविधान के कौन से भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान जो है सम्मिलित किए गए हैं? तो यह हो जाएगा भाग नौ हो जाएगा। क्या होगा? भाग नौ। भारतीय संविधान के सत्तरवें संशोधन द्वारा भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में जिन दो केंद्रशासित प्रदेशों को भाग लेने का अधिकार दिया गया है वो आपका कौन कौन सा है? तो देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो दिल्ली तथा पुडुचेरी, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन संसद की लोक लेखा समिति की बैठकों में उपस्थित रहता है? तो ये रहता है दोस्तों, आप देखेंगे तो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक रहता है। तो ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका यहाँ पर सी जो है सही उत्तर हो जाएगा। सूचना का अधिकार, दोस्तों सूचना का अधिकार यहाँ पर देखेंगे तो क्या होगा आंसर हमारा, देख लेते हैं इसको हम, बताइए इसका ऑप्शन क्या होगा। देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो हो जाएगा एक मूल अधिकार और आपका एक विधिक अधिकार हो जाएगा। तो सी हमारा होगा ए और बी। सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना पद जो है त्याग सकता है पत्र लिखकर किसको? तो देखिए राष्ट्रपति को। किसको दोस्तों? राष्ट्रपति को, ऑप्शन नंबर बी। राज्य विधानसभा के निर्वाचन का संचालन करता है कौन? तो ये कौन करता है? तो भारत का निर्वाचन आयोग करता है, भारत का निर्वाचन आयोग। निम्नलिखित में से कौन अंतर्राज्यीय परिषद गठन करने के लिए जो है अधिकृत है? तो इसका उत्तर आप देखेंगे तो राष्ट्रपति होगा। क्या होगा दोस्तों? राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी। संसद द्वारा संकट काल की घोषणा का अनुमोदन कितनी अवधि के अंतराल में होना आवश्यक है? तो ये आपका एक माह हो जाएगा। क्या होगा? एक माह। संसद में पहला लोकपाल विधेयक जो है कब रखा गया था? तो ये आपको हो जाएगा उन्नीस सौ अड़सठ में। क्या होगा दोस्तों? उन्नीस सौ अड़सठ में, याद रखिएगा। किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान की आयु इक्कीस से घटा करके अठारह वर्ष कर दिया गया है? तो देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो हो जाएगा इकसठवां संविधान संशोधन, ऑप्शन नंबर सी। किस संविधान संशोधन ने शिक्षा का अधिकार प्रदान करने वाला एक नया अनुच्छेद इक्कीस ए जो है संविधान में जोड़ा है? देखिए पचहत्तर का देखेंगे तो छियासीवां संविधान संशोधन, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? देखिए मौलिक कर्तव्य दोस्तों नहीं है तो राष्ट्रीय महत्व के संस्थान स्थानों और स्मारकों की रक्षा करना, ऑप्शन नंबर सी। भारतीय संविधान में संशोधन करके शिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया है? देखिए शिक्षा का अधिकार आप देखेंगे तो 77 का आंसर हमारा क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा एक अप्रैल 2010 हो जाएगा, option number A right answer होगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता का स्वतंत्रता जो है आ, क्या लिखा गया है, आश्रा यानी आश्रित करता है। हम्म तो इसका आंसर आपका हो जाएगा 178 का आपका अनुच्छेद 19 होगा। भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा सेवन नाइन का उद्देशिका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। राष्ट्रपति लोकसभा को कब भंग कर सकते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा केंद्रीय मंत्रिमंडल की अनुशंसा पर, ऑप्शन नंबर जो है सी सही उत्तर होगा। राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा जो है लगाया जा सकता है? तो देखिए इसका उत्तर देखेंगे तो आपका संसद के किसी भी सदन द्वारा, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किसकी रिपोर्ट पर आधारित था? तो देखिए ये आपका उत्तर हो जाएगा Gopal Swami Ayyangar, option number A. Bharat के अटॉर्नी जनरल विधि सलाहकार, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भारत सरकार के। क्या होगा दोस्तों? भारत सरकार के, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी होगा। निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत जो है प्रतिपादित किया था? तो ये आपका हो जाएगा चौरासी का Kesavananda Bharati, option number C. भारतीय संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से किस एक के अधीन राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 200 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। राज्य वित्त आयोग के संबंध में संबंध संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा आपका सही है? देखिए सही पूछ रहा है तो एक यह एक जो है संवैधानिक संस्था है, ऑप्शन नंबर बी। भारत में मत देने का अधिकार निम्नलिखित अधिकारों में से कौन सा है? तो इसका सही आंसर आप देखेंगे सत्तासी नंबर का, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वैधानिक अधिकार, ऑप्शन नंबर डी होगा। भारतीय संविधान के लिए प्रथम संशोधन विधेयक ला, लाया गया था, तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा 88 का उन्नीस सौ इक्यावन में। क्या होगा? वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में। निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का जो है प्रावधान किया गया है? तो ये हो जाएगा रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, ऑप्शन नंबर जो है ए सही उत्तर होगा। 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट क्यों महत्वपूर्ण है? तो देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा यह भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत है, ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट हमारा है कि भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था, तो ये गठन किया गया था कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने सदस्य यानी कितने अन्य सदस्य थे? तो कितने अन्य सदस्य थे? तो ये रहा आपके सामने ऑप्शन, बताइए। देखिए बानवे का आंसर आप देखेंगे तो छः हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। भारत के संविधान निर्माताओं ने सातवीं अनुसूची में वर्णित समवर्ती सूची की अवधारणा को ग्रहण किया था, तो ये आपका हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। अगला कि बंधुआ मजदूर अधिनियम संसद ने पारित किया था, संसद ने पारित किया था तो उन्नीस सौ छिहत्तर में। क्या होगा? उन्नीस सौ छिहत्तर में। भारत के संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्य जो है उल्लिखित है?
तो ये आपको हो जाएगा भाग चार का ए, ऑप्शन नंबर सी। भारतीय संविधान में समस्त कार्यपालिका शक्तियां जो है निहित है किसके पास? तो ये हो जाएगा राष्ट्रपति में, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद है तो उस विवाद को सौंपा जा सकता है किसको? तो देखिए ये आपको हो जाएगा भारत के सर्वोच्च न्यायालय को दोस्तों ये आपका सौंपा जा सकता है, सी सही उत्तर होगा। भारत के संसद के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मंत्रिमंडल की सदस्यता जो है निम्न सदन तक सीमित, यही हमारा जो है गलत है। लोकसभा में मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने हेतु न्यूनतम सदस्य संख्या, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा पचास, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से भारत यानी निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं रहे थे? तो ये हो जाएगा चंद्रशेखर, ऑप्शन नंबर डी होगा। दोस्तों यहीं पर हमारा जो है दो सौ क्वेश्चन समाप्त होता है। अगला वीडियो में देखेंगे तो आपका दो सौ एक से लेकर के हम तीन सौ तक जो है कवर करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।